नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं एम्बिस्ट्रीन एस इंजेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए Ambistryn-S Injection use किया जाता है, उसके डोज के बारे में सीखेंगे, उसके साइड इफेक्ट्स क्या है और डिटेल स्टडी करेंगे एम्बिस्ट्रीन एस इंजेक्शन की। तो ये मेडिकेशन जो है वो एंटीबायोटिक मेडिकेशन है और उसके अंदर सॉल्ट कंटेंट की हम बात करें तो वो है स्ट्रेप्टोमाइसिन की, जो एक एमिनोग्लाइकोसाइड क्लास का एंटीबायोटिक ड्रग है कि जो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करता है। और मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो Abbott health care private limited उसके मैन्युफैक्चर है। और स्ट्रेप्टोमाइसिन के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये जो है वो स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रेसियस करके जो बैक्टीरियल स्पीसीज होती है उसी में से ये बनाया जाता है और ये सबसे पुरानी और काफ़ी पुरानी एंटीबायोटिक दवाई है। तो डिटेल में जानते हैं उसके बारे में। तो ऐसे ही आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं एम्बिस्ट्रीन एस इंजेक्शन के बारे में। तो ये एंटीबायोटिक मेडिकेशन है कि जैसे हमने आगे भी जाना है उस तरह से स्ट्रेप्टोमाइसिन जो उसके अंदर मेन सॉल्ट है कि जो 750 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट है और एमिनोग्लाइकोसाइड क्लास का ये एंटीबायोटिक ड्रग है कि जिसका manufacture Abbott health care private limited है। तो यहाँ पे हम उसके लेबल की स्टडी कर सकते हैं कि Streptomycin injection यहाँ पे लिखा हुआ है, IP के स्टैंडर्ड उसको बनाया गया है, 0.75 ग्राम मतलब कि 750 मिलीग्राम जितना ये मेडिकेशन उसके अंदर प्रेजेंट होता है। और डायरेक्शन यहाँ पे खास ये है कि ये इंट्रामस्कुलर ही यूज़ किया जाता है, I am use only लिखा है, तो सिर्फ और सिर्फ मसल्स में ही ये इंजेक्शन को जो है वो लगाया जाता है। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन के बारे में मैं बता दूं कि ये काफ़ी पुरानी एंटीबायोटिक दवाई है एमिनोग्लाइकोसाइड क्लास की, और ये स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसियस करके जो बैक्टीरियल स्पीसीज आती है उसी में से ये मेडिकेशन जो है वो बनाई जाती है। तो ये एंटीबायोटिक जो है वो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करता है और खासकर मसल्स में उसको जो है वो लगाया जाता है कि जो इंट्रामस्कुलर इंजेक्शंस होते हैं कि जो 90 डिग्री पे खासकर लगाया जाता है कि डायरेक्टली आपका जो मसल्स होता है वहाँ पे ये इंजेक्शन जो है वो लगाया जाता है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं डायग्राम के अंदर, तो सिर्फ और सिर्फ मसल्स में ही ये इंजेक्शन लगाया जाता है। तो ये खास ध्यान रखना होता है कि जब भी आप उसका वायल चेक करें तो वायल के ऊपर यहाँ पे प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए थे कि आईएम के लिए ही उसको यूज़ किया जाता है।
अब जानते हैं कि ये मेडिकेशन जो है वो कौन से अलग अलग बीमारियों को ठीक करता है। तो टीबी के इलाज में ये इंजेक्शन लगाया जाता है कि जो फर्स्ट लाइन ड्रग कहा जाता है ट्यूबरक्लोसिस की, जो हम टीबी की समस्या कहते हैं उसके अंदर, और जो एंटीबायोटिक्स के तौर पर ये जो पूरी थेरापी होती है टीबी के इलाज में, उसमें से ये एक फर्स्ट लाइन मेडिकेशन है कि जो कॉम्बिनेशन में यूज़ की जाती है दूसरी एंटी टीबी ड्रग्स के साथ। दूसरे उसके बेसिक यूज़ हम देखें तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि टीबी और माइकोबैक्टीरियम एवियम कॉम्प्लेक्स के जो बीमारी होती है कि जिसको हम एम ए सी कहा जाता है, एम ए सी कॉम्प्लेक्स जो कहा जाता है, तो उसके इलाज में भी यूज़ किया जाता है। एंडोकार्डिटिस की जो कंडीशन है, ब्रूसेलोसिस की कंडीशन है, प्लेग की बीमारी है, रेट बाइट फीवर है, तो ये सभी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ये, ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। मैकेनिज्म की हम बात करें तो ये क्या करता है, बैक्टीरिया के अंदर प्रोटीन सिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है उसको इनहिबिट कर देती है, और वो खासकर जो रिबोसोम्स का जो थर्टी एस सब यूनिट होता है वहाँ पे बाइंड होके ये हमारे मेडिकेशन जो है वो काम करती है, जिसके कारण बैक्टीरियाज के अंदर अपना प्रोटीन जो बनाना होता है वो प्रोटीन नहीं बना पाते और उसके कारण जो है वो आगे जाके वो सर्वाइव नहीं कर पाते और उनकी जो है वो ग्रोथ जो है वो इनहिबिट हो जाती है। तो ये इंजेक्शन लगाने के बाद क्या होता है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो है वो धीरे धीरे कम होने लगता है। अब बात करते हैं उसके डोज के। तो डोज हम देखिए समझो कि किसी को एक्यूट इन्फेक्शन से, तो उसके अंदर डोज रहता है एक ग्राम जितना रहता है, इंट्रामस्कुलरली वंस अ डे या फिर दिन में दो बार सात से लेकर दस दिन तक। तो ये आप खास देखो कि जो कोर्स का ड्यूरेशन रहता है वो रहता है खासकर सात से लेकर दस दिन तक, और पेशेंट जो है वो दिन में एक ग्राम या फिर दो ग्राम जितना ये मेडिकेशन जो है वो रिसीव करता है। दूसरी समझो कि पेशेंट की एज पचास साल या फिर उससे ज़्यादा है तो उस वक्त सेवेंटी फाइव ग्राम मतलब कि सात सौ पचास मिलीग्राम जितना ही उसको दिया जाता है दिन में। टीबी की हम बात करें तो टीबी के लिए उसका डोज रहता है एक ग्राम या फिर सात सौ पचास मिलीग्राम इंट्रामस्कुलरली दिन में एक बार या फिर वीक में जो है वो तीन बार, और वो कोर्स ड्यूरेशन रहता है तीस से लेकर सिक्सटी डेज जितना। सेफ यूज़ की हम बात करें तो किस तरह से ये मेडिकेशन को सेफली यूज़ किया जाए, तो ये इंजेक्शन लगाने से पहले कुछ इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी होती है कि सबसे पहले आपको लेबल पढ़ना होता है कि इंट्रामस्कुलर है या फिर आईवी है, तो वो आप अच्छे से रीड करना होता है। प्रॉपर पेशेंट का डायग्नोसिस करना होता है, पेशेंट काउंसलिंग करना ज़रूरी है, पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री चेक करना, फिर इंजेक्शंस को एक्सपर्ट्स के द्वारा ही लगाना चाहिए, और जो वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस को आपको अच्छे से पता होना चाहिए ये इंजेक्शन को लगाने से पहले। जैसे कि ये इंजेक्शन लगाने के बाद कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकती है, जैसे कि ऑटोटॉक्सिसिटी मतलब कि कान में कम सुनाई देना। तो समझो कि ऐसा पेशेंट है कि जिसको ऑलरेडी कान में कम सुनाई देता है या फिर उसको कान में कुछ प्रॉब्लम है, तो ऐसे पेशेंट्स को इंजेक्शन नहीं लगानी चाहिए। फिर कुछ लोगों को ये इंजेक्शन लगाने के बाद एलर्जी हो जाती है, तो आपको पेशेंट काउंसलिंग या फिर पेशेंट हिस्ट्री चेक करनी चाहिए कि अगर उसको Streptomycin की एलर्जी या फिर उसके सिमिलर दूसरे अमीनोग्लाइकोसाइड की एलर्जी है, तो ये मेडिकेशन जो है वो उनको नहीं लगानी चाहिए। फिर नेफ्रोटॉक्सिसिटी का किसी को प्रॉब्लम है, haemolytic anaemia, leukopenia, neuromuscular blockage है, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, नोजिया वोमिटिंग हो रही है, लीवर एंजाइम्स बढ़े हुए हैं, डायरिया, फ्लेबाइटिस या फिर जो इन्फ्लेमेशन है वेन में, किस तरह से ये जो फ्लेबाइटिस की कंडीशन है, ऐसे पेशेंट्स को भी ये इंजेक्शन जो है वो नहीं लगाने चाहिए बिकॉज ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स कर सकती हैं। तो loss of balance, balance disorders हो सकते हैं, किसी को ये मेडिकेशन लेने के बाद किडनी ख़राब हो सकती है, हियरिंग लॉस होना, ब्लड के अंदर यूरिया का लेवल बढ़ जाना, इंजेक्शन साइट पे रिएक्शंस होना, पैरालिसिस, इनएबिलिटी टू ब्रीथ, फिर प्रेगनेंसी के अंदर इसको यूज़ नहीं करनी चाहिए बिकॉज परमानेंट डेफनेस जो वो प्रोड्यूस कर सकता है बेबी के अंदर, मतलब कि जन्म से ही बेबी को कम सुनाई देगा या फिर सुनाई ही नहीं देगा, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करवा सकते हैं, मतलब कि प्रेगनेंसी के दौरान उसको यूज़ नहीं करना चाहिए। तो इसीलिए मैंने आपको आगे भी बताया कि सेफ यूज़ के लिए पेशेंट का डायग्नोसिस करना और उसके मेडिकल हिस्ट्री चेक करना ज़रूरी है और पेशेंट काउंसलिंग भी काफ़ी ज़रूरी बनता है। तो कॉन्ट्राइंडिकेशंस हम देखें तो प्रेगनेंसी के दौरान जो है वो ये कॉन्ट्राइंडिकेशंस लिस्ट में है। ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान उसको यूज़ नहीं किए जाते, जिनको रीनल फेलियर है, मतलब कि किडनी खराब के पेशेंट है, प्रेगनेंसी के दौरान ये फीटल ऑटोटॉक्सिसिटी करवा सकती है, मतलब कि बच्चे को जन्म से ही सुनाई नहीं देगा या फिर कम सुनाई देगा। फिर ऑटोटॉक्सिक ड्रग जैसे कि फ्यूरोसेमाइड या फिर मिनोसाइक्लिन के साथ कभी भी कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें। नेफ्रोटॉक्सिक ड्रग जैसे कि वेनकोमाइसिन एंड सिस्प्लेटिन के साथ इसको कॉम्बिनेशन में यूज़ नहीं किया जाता। और जो किडनी डिसीज़ के जो पेशेंट है या फिर जो उम्र वाले पेशेंट है उनको भी खास प्रिकॉशंस के साथ यूज़ की जाती है, मसल रिलैक्सेंस के साथ उसको प्रिकॉशंस के साथ यूज़ की जाती है। और ध्यान ये रखना है कि सेम सिरिंज के अंदर जो है वो दूसरी ड्रग जो है वो मिक्स ना करें, मतलब कि आप Streptomycin किसी को इंजेक्शन दे रहे हैं तो वो ही इंजेक्शन के अंदर दूसरा कोई मिक्स ना करे, बिकॉज कई बार कुछ लोगों को आदत होती है कि Streptomycin समझो कि सिरिंज के अंदर फिल किया हुआ है और उसी के साथ समझो कि दूसरा इंजेक्शन भी साथ ही में मिक्स करके पेशेंट को लगाते हैं, पर ऐसा जो है वो आपको नहीं करना चाहिए बिकॉज ये ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस करती है लूप डायरेक्ट के साथ, दूसरे एमिनोग्लाइकोसाइड के साथ, तो जिसके कारण जो है वो दूसरे मेडिकेशन जैसे कि एमिकासिन के साथ भी उसको कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें, पेनिसिलिन के साथ उसको कभी भी यूज़ ना करें कॉम्बिनेशन में। तो ये सब जो है वो ध्यान रखना होता है कि जब भी आप Streptomycin जो है वो यूज़ करते हैं। तो ऐसे ही आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.